हाय, ज़ीरोधा का अगर आपके पास डीमैट और Trading account है और अगर आप उसका पासवर्ड भूल जाते हैं तो दोबारा से उस पासवर्ड को आप रीसेट कैसे कर सकते हैं, दोबारा से कैसे जनरेट कर सकते हैं, और आपको user id याद नहीं है ज़ीरोधा के काइट प्लेटफॉर्म पे लॉगिन करने के लिए, तो वो user id आप कहाँ से ले सकते हैं। तो ये मैंने kite dot zerodha dot com पे मैं गई हूँ। यहाँ पे देखिए मेरी user id ऑलरेडी आ रही है। अगर आप ये user id भूल गए हैं तो आपको ज़ीरोधा के कस्टमर केयर नंबर पे कॉल करना है। वहाँ पे आपसे कुछ डिटेल्स वेरीफाई हो सकती हैं, जैसे कि एड्रेस या रजिस्टर्ड ईमेल आईडी। एक बार ये डिटेल्स कंफर्मेशन होने के बाद आपसे आपको आपका user id बता दिया जाता है या फिर आपको ईमेल या एसएमएस के थ्रू ये भेज दिया जाता है। ये देखिए ये कस्टमर केयर नंबर है, आप इस पे कॉल करके बात कर सकते हो और अपनी user id ले सकते हो। इसके अलावा आप ज़ीरोधा की वेबसाइट पे टिकट भी रेज कर सकते हो, रेज ए टिकट में जाके। User id लेने का जो दूसरा तरीका है वो है ईमेल। आपने जब ये ज़ीरोधा का demat and trading account open कराया था तो उस टाइम जो भी ईमेल आईडी दी थी तो उसी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी को आप चेक करेंगे, उसका इनबॉक्स चेक करेंगे ज़ीरोधा सर्च बॉक्स में डाल के, तो आपको एक मेल आई होगी अकाउंट ओपनिंग के तुरंत बाद, उसमें भी user id मेंशन होती है, तो वहाँ से आप अपनी user id निकाल सकते हो। तो ये दोनों तरीके थे जहाँ से आप user id ले सकते हो। अब मैं बात करती हूँ पासवर्ड अगर आप भूल जाते हो तो आपको यहाँ से जाना है फॉरगॉट पासवर्ड पे। यहाँ पे आपने user id डालनी है। अगर बहुत टाइम से आपने डीमैट यूज नहीं किया है तो आप user id ले कस्टमर केयर से बात करके उसके बाद आप अपना पासवर्ड यहाँ से जनरेट करें। यहाँ पे मैंने पैन नंबर डाला, user id डाला और अब यहाँ पे दो ऑप्शन है ओटीपी लेने के लिए, वन टाइम पासवर्ड के लिए, चाहे तो आप रजिस्टर्ड ईमेल आईडी डाल सकते हैं या फिर एसएमएस डाल सकते हैं। तो जो भी कन्वीनियंट है आपके पास है, जैसे मोबाइल है तो आप वो एसएमएस भी चूज कर सकते हैं, अदरवाइज ईमेल आईडी। यहाँ पे सिर्फ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर या रजिस्टर्ड ईमेल आईडी ही डालनी है आपने। अब ये ओटीपी मुझे डालना है जो कि मेरे मोबाइल नंबर पे आया होगा, क्योंकि मैंने एसएमएस चूज किया था। ये मैंने ओटीपी डाल दिया है, देन कंटिन्यू। अब यहाँ पे आप जो भी पासवर्ड चाहे वो आ, सेट कर सकते हैं और यहाँ पे आपने पिन सेट करना है जो कि सिक्स डिजिट का होगा। आप देखिए यहाँ पे मेरा password reset हो गया है, log in here to continue. तो user id ऑलरेडी है, आ, आप यहाँ पे user id डालेंगे, उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड, देन लॉगिन। इसके बाद यहाँ पे न्यूमेरिकल पासवर्ड जो मैंने सेट किया था, पिन, अब ये मैंने बताया है कि आप पासवर्ड कैसे रीसेट कर सकते हैं और साथ में user id आप कैसे ले सकते हैं। अगर आप जीरोधा में डीमैट और trading account open करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया है, उस पर क्लिक करके आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। जानकारी आपको अच्छी लगी तो यहाँ से वीडियो को लाइक जरूर करें। तो ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियो चाहिए banking, finance, IRDA, RBI, post office या सरकारी स्कीम से रिलेटेड, तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सब्सक्राइब पे क्लिक करेंगे, ये बेल आइकन घंटी का निशान आएगा, आपने ऑल सेलेक्ट करना है ताकि ये सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस आप तक पहुंच सके।